कुछ स्टूडेंट अपनी ट्वेल्थ तक की पढ़ाई कंप्लीट करने के बाद वे अपना career ऑप्शन चुनकर अपने फ्यूचर को सेटल कर लेते हैं। लेकिन कुछ स्टूडेंट ऐसे भी होते हैं जिनको अपना career ऑप्शन चुनाव करने में बहुत उलझन होती है। वे नहीं डिसाइड कर पाते हैं कि वो अपना career किस फ़ील्ड में बनाए। तो वे अपने रिलेटिव से या अपने फ्रेंड से या अन्य लोगों से सलाह लेते हैं। लेकिन फिर भी स्टूडेंट कंफ्यूज रहता ही है, क्योंकि अपनी लाइफ में हर कोई सफल होना चाहता है, लेकिन सभी को एक जैसी सफलता मिले ये ज़रूरी तो नहीं। ज़िंदगी में सफल होने का एक ही रास्ता है, सही समय पर सही career चुनना। ज़्यादातर ये देखा जाता है कि स्टूडेंट इस बात को लेकर सबसे ज़्यादा परेशान रहते हैं कि वो किस फ़ील्ड को सिलेक्ट करें और किसको नहीं। तो इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने का काम करता है career counsellor. तो हमारे आज के वीडियो का जो टॉपिक है वो है how to become a career counsellor. Career counsellor बनकर भी आप अपना career बना सकते हैं। career कैसे बना सकते हैं उसके लिए आपको वीडियो एंड तक ज़रूर देखना पड़ेगा। तो आज के इस वीडियो में हम बहुत कुछ जानने वाले हैं और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि ऐसे कई सारे career ऑप्शन आपको पता चलते रहे। तो चलिए अब वीडियो पर आते हैं और जानते हैं कि career counsellor का काम क्या होता है। career counselling एक ऐसी सर्विस होती है जो किसी व्यक्ति को उसके career बनाने में हेल्प करती है। बाकी आपके सभी कंफ्यूजन को, आपके डाउट को career counsellor सॉल्व करता है। career counsellor का मतलब होता है सलाहकार। जैसे हम अपने फ्रेंड से, रिलेटिव से किसी बात की कोई सलाह लेते हैं, उसी प्रकार एक counsellor होता है, लेकिन ये एक प्रोफेशन है। career counsellor जो आपको आगे बढ़ने की दिशा दिखाता है। यदि आप career counsellor में अपना career बनाना चाहते हैं तो आपकी क्वालिफिकेशन कितनी होनी चाहिए? तो आप ट्वेल्थ पास होने चाहिए किसी भी स्ट्रीम से। उसके बाद आप बीए psychology कोर्स भी कर सकते हैं, आप psychology में बीएससी कर सकते हैं। अगर आप ग्रेजुएशन कंप्लीट कर चुके हैं तो आप एमएससी कर सकते हैं psychology में। आप psychology में एमए कर सकते हैं। आप psychology में पीजी डिप्लोमा भी ले सकते हैं। आप गाइडेंस एंड counsellor में भी पीजी डिप्लोमा ले सकते हैं। इस कोर्स में एडमिशन एंट्रेंस एग्ज़ाम के बाद ही मिलता है और बहुत से कॉलेज ऐसे भी हैं जो आपको डायरेक्ट एडमिशन भी देते हैं। अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज से करते हैं तो आपकी जो कोर्स की फ़ीस होगी वो कम से कम होगी। इस कोर्स को करने के बाद आप एक career counsellor बनने के लिए रेडी हो जाते हैं। अब इस कोर्स को करने के बेस्ट कॉलेज कौन से हैं जहां पर आपको इस कोर्स को अच्छे से पढ़ाया भी जाएगा और साथ ही साथ आपको ट्रेनिंग भी दी जाएगी। तो वो कॉलेज कौन से हैं आइए जानते। तो वो है National Counselling of Education and Research Training New Delhi, Banaras Hindu University, Rajiv Gandhi National Institute of Youth Development Tamil Nadu, Aligarh Muslim University. Career counsellor बनने के बाद आप जॉब कहाँ कहाँ कर पाएंगे? तो आज के टाइम में बहुत सारे एजुकेशन इंस्टीट्यूट में एक career counsellor को रखते ही हैं। career counsellor बनकर आप हर फील्ड में जॉब कर सकते हैं, क्योंकि आजकल हर फील्ड में एक counsellor की नीड होती ही है। आप किसी न्यूज़ एजेंसी में जॉब कर सकते हैं, क्योंकि हर न्यूज़ में एक career counselling का कॉलम होता ही है, जहां पर आप career counsellor के तौर पर अपने लेख लिखते हैं। इसके अलावा आप खुद की career counselling की क्लास भी खोल सकते हैं। career counsellor को एज अ सेमिनार के तौर पर भी इन्वाइट किया जाता है। अगर आप एक अच्छे एक्सपीरियंस्ड counsellor बन जाते हैं तो आप खुद का ही एक अच्छा खासा career सेटल कर सकते हैं। आप सभी ने संदीप माहेश्वरी का नाम तो सुना ही होगा, जो एक मोटिवेशनल स्पीकर भी है और एक career counsellor भी है। उन्होंने इस फील्ड में इतनी मेहनत की है कि आज वो एक बहुत बड़े सेलिब्रिटी। और अगर आप भी एक अच्छे counsellor के तौर पर सेमिनार देते रहेंगे या वीडियो के थ्रू भी लोगों एज अ counsellor के तौर पर उनकी प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं तो आप भी धीरे धीरे एक सेलिब्रिटी के मुकाम पर जरूर पहुंचेंगे। अब बात आती है career counsellor की सैलरी कितनी होगी, तो ये आपके एक्सपीरियंस पर भी डिपेंड करता है। यदि आप career counsellor के तौर पर किसी भी संस्था में जॉब करते हैं तो आपकी स्टार्टिंग सैलरी पच्चीस हजार से तीस हजार पर मंथ तो होगी। बाकी अगर आप ऐसे ही सेमिनार देते रहेंगे तो आप एक सेलिब्रिटी के तौर पर लाखों रुपए भी कमा सकते हैं, लेकिन इसमें आपको काफी मेहनत करनी होगी। अगर आपको लोगों को सलाह देना अच्छा लगता है या आप किसी की प्रॉब्लम को सॉल्व करने में सक्षम हैं तो आपको career counsellor में ही अपना career बनाना चाहिए। बाकी आपका इंटरेस्ट आप पर डिपेंड करता है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपके माइंड में कोई डाउट है तो आप हमें ऐप भी और इंस्टा पर भी बता सकते हैं। पेज की लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, आप एक बार हमारी वेबसाइट पर जरूर विजिट कीजिए, उसकी लिंक भी हमने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। तो चलिए अब मैं चलती हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। And finally thanks for watching.